श्री शिवाय नमस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? दोस्तों देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही खास वीडियो होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम आपको पूज्य गुरु जी की कथा सुनकर एक ऐसा उपाय आपको बताएंगे जिसे करने से कोई काम टलेगा नहीं। दोस्तों ये उपाय बहुत ही चमत्कारिक और बहुत ही शक्तिशाली उपाय है। इस उपाय को करने से आपके सारे काम बनने लगते हैं, साथ ही आपको हर काम में सफलता मिलने लगती है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए इस उपाय के बारे में। दोस्तों देखिए, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए। तो चलिए दोस्तों जानते हैं वो ऐसा कौन सा उपाय है जिसे करने से कोई भी काम नहीं टलता। दोस्तों देखिए, इस उपाय को आप जो किसी भी सोमवार के दिन या मंगलवार के दिन से शुरू कर सकते हैं। ये उपाय आपको लगातार पाँच दिन तक करना होगा। बहुत ही आसान उपाय दोस्तों, इसे करने में आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। बस आपको अपने घर से एक तांबे का लोटा लेना है या स्टील का आप एक लोटा लेना है। उस लोटे में आपको अपने घर का शुद्ध जल भरना है और उस जल में आपको थोड़ा सा कच्चा दूध डालकर उसमें आपको सात दाने काली मिर्च के डालने हैं, ठीक है। अब देखिए, साथ में आपको एक सफ़ेद फूल ले लेना है, चाहे आप धतूरे का फूल ले लें या मोंगरा का फूल ले लें, जो भी आपको सफ़ेद फूल मिल जाए वो फूल आपको ले लेना है। साथ में एक बेल पत्री और ले लें। अब आपको इन सारी सामग्री को अपने घर के पास किसी भी शिव मंदिर में लेकर चले जाना है। वहाँ जाकर दोस्तों आपको सबसे पहले शिवलिंग के ऊपर एक लोटा जल आपको अर्पित करना है। एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप कभी जल अर्पित करें शिवलिंग के ऊपर तो बड़े आराम से और प्यार से धार बनाकर बिल्कुल धीरे धीरे आपको जल को अर्पित करना है, एकदम से जल को ना चढ़ाएं। इस तरीके से चढ़ाने से दोस्तों आपको कोई भी फल नहीं मिलेगा। तो आप आराम आराम से ही शिवलिंग के ऊपर जल को चढ़ाएं, ठीक है। जल चढ़ाते समय आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना है या फिर पूज्य गुरुजी द्वारा बताया गया शक्तिशाली मंत्र श्री शिवाय नमस्तभ्यम, इस मंत्र का आप जप करें, ठीक है। जप करते समय आपने जो सफ़ेद फूल लिया दोस्तों, उस सफ़ेद फूल को आपको लेना है और फिर आपको सफ़ेद फूल को माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर चढ़ाना है। दोस्तों देखिए, माता अशोक सुंदरी का वो स्थान होता है जहाँ से जलाधारी बहकर नीचे की तरफ जाती है। आपने देखा हो जब हम शिवलिंग के ऊपर जल अर्पित करते हैं तो गोल वाले भाग में जल घूमकर फिर नीचे की तरफ डंडी वाले भाग से होकर आता है। दोस्तों ये स्थान माता अशोक सुंदरी का स्थान है, शिव जी की सबसे छोटी बेटी हैं, ठीक है। इन्हें आपको एक फूल अर्पित करना है। देखिए, फूल को अर्पित करने का भी तरीका होता है। आपको जो है फूल को अर्पित करते समय एक बात का ध्यान रखना है, जो फूल का आगे का खिला हुआ भाग होता है वो आपको शिवलिंग की तरफ रखना है, ठीक है। जब आप माता अशोक सुंदरी को अर्पित कर रहे हो तो आपको शिवलिंग की तरफ उसका खिला हुआ भाग रखना है और जो लकड़ी वाला भाग है वो आपको अपनी तरफ रखना है।
और एक बात और ध्यान रखें, जब आप फूल अर्पित करें तब आपको अपनी जो भी कामना है, जो भी आपके अटके हुए काम है, वो आपको माता अशोक सुंदरी से कह देना है, ठीक है। माता अशोक सुंदरी से बोल देना है, ठीक है। अब उसके बाद में आपको शिवलिंग के ऊपर बेलपत्री अर्पित कर देनी है। अब आपको कुछ देर के लिए शिवलिंग के सामने बैठ जाना है और श्री शिवाय नमस्तभ्यम मंत्र का आपको जप करते रहना है। जितनी देर हो सके उतनी देर आप श्री शिवाय नमस्तभ्यम मंत्र का जप करें। फिर आप अपने घर के लिए जब आएँ तब आपको क्या करना है, जो आपने वहाँ पर बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर अर्पित किया था उस बेलपत्र को आपको वहाँ से उठाना है और अपने घर ले जाकर आपको कच्ची ज़मीन में उस बेलपत्र को गाड़ देना है, ठीक है। बेलपत्र को ऐसी जगह गाड़ें जहाँ पर किसी के पैर ना पड़े या कोई गंदगी ना फैलाए, या आप किसी गमले में भी इसे गाड़ सकते हैं। दोस्तों देखिए, इस उपाय को करने से आपके हर काम बनने लगते हैं, साथ ही आपके ऊपर महादेव की कृपा होती है और माता अशोक सुंदरी की कृपा से आपके सारी मनोकामनाएं पूरी होने लगती हैं। तो अगर आपको पूज्य गुरु जी द्वारा बताया गया ये उपाय अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हर रोज़ पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए नए नए उपाय मिलते रहें।